नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का Eklavya PCS में। जैसा कि आप लोगों को पता है कि आज हुआ था ro aro 2016 का री एग्ज़ाम, जिसमें हमने जीएस का जो आंसर की है वो ऑलरेडी दे दिया है। आप आई बटन में क्लिक करके उसको देख सकते हो। और अब हम चर्चा करेंगे यहाँ पर हिंदी की। तो देखें यहाँ पर हिंदी का पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा तत्सम शब्द है? ऑप्शन है दही, जीर्ण, गयंद या गाहक। सही जवाब है इसका विद्यार्थियों जीर्ण। ठीक है, आगे देखें क्वेश्चन नंबर टू, अगहन का तत्सम रूप क्या होगा? अगहन, तो अगहन का तत्सम रूप होगा अग्रहायण। आगे देखें क्वेश्चन नंबर थ्री, निम्नलिखित में से तद्भव शब्द कौन सा है? तो इन सभी में से तद्भव शब्द है विद्यार्थियों चौदह। ठीक है, इसका तत्सम होगा, आप लोग मुझे कमेंट करके बताइए इसका तत्सम क्या होगा। चलिए आगे देखें क्वेश्चन नंबर फोर, अभ्यंतर का तद्भव शब्द क्या है? अभ्यंतर, तो अभ्यंतर का तद्भव शब्द है भीतर। आगे देखें क्वेश्चन नंबर फाइव, करपट का तद्भव रूप क्या है? करपट, तो करपट मीन्स होता है कपड़ा। आगे देखें क्वेश्चन नंबर छः, वह बहुत खाता है, इस वाक्य में बहुत शब्द किस प्रकार का विशेषण है? बहुत के बारे में पूछ रहा है वो, तो बहुत जो है विद्यार्थियों एक अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण है, इसमें हमें नहीं पता है कितना खा रहा है, तो अनिश्चित है। आगे देखें क्वेश्चन नंबर सेवन, इसमें आपको गुणवाचक विशेषण जिसमें प्रयोग किया गया हो ऐसा वाक्य यहाँ पर चुनना है आपको। तो इसमें जो सही जवाब होगा विद्यार्थियों वो है ए, वह नटखट बालक संगीत नहीं सुन रहा है। आगे देखें क्वेश्चन नंबर एट, सतीश चंचल बालक है, इस वाक्य में चंचल क्या है? तो चंचल है एक गुणवाचक विशेषण। आगे देखें क्वेश्चन नंबर नौ, मानसिक विशेषण किस मूल शब्द से बना है? तो बहुत ही आसान, मानसिक बना है मानस से। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, चारित्रिक विशेषण शब्द का मूल शब्द कौन सा है? तो बेहद ही आसान है, हम इसका इसका आंसर लगाएंगे ऑप्शन ए, चरित्र से बना है चारित्रिक। आगे देखें क्वेश्चन नंबर इलेवन, मीमांसा का सही पर्यायवाची शब्द क्या होगा? इसका सही पर्यायवाची शब्द होगा समालोचन। चलिए आगे देखें क्वेश्चन नंबर बारह, बिजली का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? तो सबको पता है सौदामिनी, ये बिजली का पर्यायवाची है। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द लक्ष्मी का पर्यायवाची नहीं है? नहीं पूछ रहा है यहाँ पर, ये ध्यान देंगे हम। तो नहीं है कौन सा? भारती। भारती जो है माँ सरस्वती का पर्यायवाची होता है, लक्ष्मी जी का नहीं है, शेष सभी लक्ष्मी जी के हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, कौन सा शब्द कपड़ा का पर्यायवाची नहीं है? जैसा कि हमने देखा था अभी, तो वस्त्र है, वसन है, पट भी है, बट वासन नहीं है। ठीक है, ध्यान रखेंगे, वासन वस्त्र का पर्यायवाची या कपड़े का पर्यायवाची नहीं है।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा शब्द मेघ का पर्यायवाची नहीं है? मेघ, तो जलधर, पयोधर, वारिधर ये सभी हैं, दामोदर नहीं है, ठीक है, ये दामोदर है बेसिकली, और दामोदर जो है भगवान कृष्ण का पर्यायवाची है, ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर सोलह देखिए, आविर्भूत का सही विलोम क्या होगा? तिरोभूत। एक शब्द होता है आविर्भाव, उसका विलोम तिरोभाव होता है, तो वहीं से है ये। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह, चलिए, क्षणिक का सही विलोम शब्द है, तो क्षणिक जो कुछ समय रहे, और इसका विलोम होगा शाश्वत जो हमेशा रहे। अग्रज का विलोम क्या होगा? सबको पता होगा, अनुज। विलोम शब्दों की दृष्टि में से एक युग्म गलत है, उसे उसे चुनिए, इनमें से कौन सा गलत है? तो देखो भाई, इसमें मौन मुखर बिल्कुल सही है, शानदार शर्मनाक ये भी सही है, बर्बर शब्द ये भी सही है, बट अनुचर परिचर ये गलत दिया हुआ है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी। आगे देखें ऑप्शन क्वेश्चन नंबर बीस, विलोम शब्दों की दृष्टि से कौन सा युग्म गलत है? देखिए तो कौन सा गलत पूछ रहा है यहाँ पर? सुख दुख बिल्कुल विलोम है, अमित परिमित ये भी विलोम है, सत्कार तिरस्कार ये भी विलोम है, आच्छादित और परीक्षण ये विलोम नहीं है, तो सही जवाब हो जाएगा सी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस देखिए, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द शुद्ध है? कौन सा शब्द यहाँ पर शुद्ध है ये पूछ रहा है, तो ये तो सारे के सारे गलत हैं, ठीक है, विवर्त सही दिया हुआ है। शुद्ध वर्तनी वाला शब्द चयन कीजिए, तो कई बार पेपर में आया है, ठीक है, आरओ में भी आया है, इसके अलावा जो यूपी ट्रिपल एस सी है उसके भी कई एग्जाम होते रहते हैं हिंदी के, जिसमें हिंदी आती है तो वहाँ पर भी आया हुआ है। ट्वेंटी थर्ड देखिए, वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? वर्तनी की दृष्टि से कौन सा शब्द अशुद्ध है? तो ऑप्शन सी सही जवाब होगा इसका, उत्कृष्टता अशुद्ध है। अशुद्ध पूछ रहा है, ये ध्यान रखेंगे, अशुद्ध। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखें, कौन सा वाक्य शुद्ध है यहाँ पर? तो देखो अब अनेकों तो कुछ होता नहीं है, तो जहाँ पर भी अनेकों हैं तो ये तो गलत है, अनेकों तो होगा ही नहीं किसी हालत में, अनेक अपने आप में बहुवचन है तो उसको बहुवचन नहीं बना सकते आप। तो यहाँ पर जो सही जवाब होगा इसका वो है ऑप्शन ए, प्रत्येक विद्यार्थी को चाहिए कि वह हिंदी की अनेक पुस्तकें पढ़े, ठीक है। चलिए आगे देखें ट्वेंटी फाइव, निम्नलिखित में से एक वाक्य अशुद्ध है, वह कौन सा है? पच्चीस, मोहन गेहूं पिसवाने चक्की पर गया है, निर्दय व्यक्ति से मित्रता नहीं करनी चाहिए। उसके घर के पास एक मिठाई की दुकान है, तो ये गलत है। उसके घर के पास मिठाई की दुकान है, ये होना चाहिए। एक मिठाई क्या होता है, मतलब एक मिठाई जैसे एक रसगुल्ले, एक रसगुल्ले की दुकान थोड़ी होगी। आगे देखें छब्बीस, जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है, बेहद ही आसान अजात शत्रु। जो भी हिंदी मीडियम वाले विद्यार्थी हैं वो तो सब इसको आसानी से कर पाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। खोज करने वाला कौन होता है? अन्वेषक, जो खोज करता है। जिसकी ग्रीवा सुंदर हो सुग्रीव, ग्रीव ग्रीवा गर्दन के लिए होता है, ध्यान रखेंगे। जिसका अनुभव इंद्रियों द्वारा ना हो सके, अतीन्द्रिय। वाक्यांशों के लिए उनके प्रयुक्त जो शब्द हैं उनको सही चयन कीजिए, इनमें से जो सही है उसको आपको चुनना है। अभिनेता, जो स्त्री अभिनय करे अभिनेत्री होती है, गलत है। जो व्याकरण जानता हो ये भी गलत दिया हुआ है। आंखों से परे ये भी गलत है। लौट कर आया हो प्रत्यागत, यही सही है। परिवाह का तत्सम रूप क्या होगा? परिवाह, इसका तत्सम रूप है प्रतिपदा और इसका तद्भव है परिवाह। निम्नलिखित में से तत्सम शब्द है कौन सा? तो ओष्ठ आप देख पा रहे होंगे, यही इसका सही जवाब है, ओष्ठ तत्सम दिया हुआ है। आगे देख थर्टी थ्री, तत्सम तद्भव शब्दों का कौन सा युग्म यहाँ पर सही दिया हुआ है ये पूछ रहा है, देखते हैं। तो देखो भाई, घोटक घोड़ा होता है, यहाँ पर घड़ा दिया हुआ है तो ये गलत हो गया। सक्तू, सक्तू होता है सत्तू जो हम खाने में प्रयोग करते हैं, तो ये भी गलत है। पर्यक पलंग, तो देखो पर्यक होता तो है पलंग, लेकिन पर्यक को इस तरीके से नहीं लिखा जाता, ठीक है, उसको लिखने का तरीका डा के नीचे का होता है, कभी आप देखना इसको सही तरीके से। सही जो होगा इसका विद्यार्थी वो होगा ए, खरपट खोपड़ी। निम्नलिखित में से एक तद्भव शब्द है, कौन सा, कौन सा तद्भव है? तो आंसू तद्भव है, अश्रु इसका तत्सम होगा। कपित्थ का तद्भव क्या होगा? कैथा। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द गुणवाचक विशेषण है? गुणवाचक, तो वो है उचित, ठीक है, ये दोनों संख्यावाचक हैं, ठीक है, और कुछ जो है अनिश्चित है, परिमाणवाचक है। सैंतीस नंबर देखिए, कौन सा विशेषण संज्ञा से नहीं बना है? श्रीमान। आगे देखें थर्टी एट, किस वाक्य में उत्तम अवस्था गुणवाचक विशेषण विशेष्य का प्रयोग किया गया? उत्तम अवस्था मतलब उससे बढ़िया कुछ और है ही नहीं, बात समझ रहे हैं ना, उत्तम अवस्था मतलब सबसे बढ़िया। तो देखो सबसे बढ़िया किसमें दिया हुआ है, तो वही मेरे हिसाब से तो ए होगा इसका। परमानंद कक्षा में सबसे होशियार है, मतलब इससे ज़्यादा फिर कुछ नहीं है, तो उत्तम अवस्था हो गई है, सुपरलेटिव डिग्री। आगे देखें थर्टी नाइन, सौर किस मूल शब्द से बना है? सबको पता है सौर बना है सूर्य से। क्वेश्चन नंबर चालीस देखें, कौन सा शब्द विशेषण है? आग्नेय। आग्नेय विशेषण है। किसी चट्टान के आप, आ, आप किसी चट्टान के आगे आप आग्नेय लगा दीजिए तो आग्नेय चट्टान हो जाएगी, ठीक है, तो आग्नेय विशेषण है। आकाश का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? शून्य। सोना का पर्यायवाची शब्द कौन सा है? सबको पता है, कनक। उसके प्राण पखेरु उड़ गए में पखेरु क्या है? तो पखेरु जो है पक्षी का पर्यायवाची है। चलिए आगे देखें, कौन सा शब्द चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है यहाँ पर पूछ रहा है, तो सलिल नहीं है, सलिल पानी होता है, तो चंद्रमा का पर्यायवाची कैसे होगा? शेष सभी है। एक शब्द माता का पर्यायवाची नहीं है, कौन सा है? तो जननी है, अंबा है, अंब है, अंबु नहीं है, ठीक है, अंबु, अंबु नहीं। भौतिक का विलोम क्या होगा? भौतिक का विलोम होगा आध्यात्मिक। प्राची का विलोम, प्राची का विलोम क्या होगा? प्राची का विलोम होगा प्रतीची। देखो ये प्राची मतलब ये ये पुराना वाला नहीं है, प्राचीन वाला नहीं है, ये प्राची का मतलब होता है पूर्व दिशा और प्रतीची का मतलब होता है पश्चिम दिशा, ध्यान रखना, ठीक है। तो वहाँ से है ये, प्राची से आप प्राचीन मत लेना तो इसका नवीन कुछ लोग ठोंकाएंगे, तो ऐसा मत करना, ठीक है। ये प्राची क्या है? ये प्राची है पूर्व, तो इसका क्या होगा? प्रतीची। सैंतालीस का अड़तालीस देखिए आगे। समष्टि का विलोम क्या होगा? व्यष्टि। शब्दों विलोम शब्दों की दृष्टि से कौन सा युग्म गलत है वो आपको बताना है। फोर्टी नाइन, तो विधि ये ठीक है, आह्वान विसर्जन ये भी ठीक है, अमी हलाहल ये भी ठीक है, गलत है आग्रह विग्रह, ठीक है, ये मैच नहीं कर रहा है, ये विलोम नहीं है एक दूसरे के। कौन सा युग्म सही है? तो देखते हैं, आकीर्ण विकीर्ण, इप्सित अभीप्सित, अभीप्सित, दोष सदोष, इसका सही जवाब होगा आदृत निरादृत, ठीक है, पचास का सी। शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का चयन कीजिए, जयदीप्यमान, ठीक है, जयदीप्यमान ये शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे देखें, अशुद्ध वर्तनी वाला शब्द इनमें से कौन सा है? पौराणिक, ठीक है, ये गलत लिखा हुआ है, इस तरीके से नहीं लिखा जाता है, इसको पौराणिक होता है। फिफ्टी थ्री देखिए, शुद्ध वाक्य इनमें से कौन सा है? तो शुद्ध वाक्य है यह कविता अनेक भाव प्रकट करती है। फिफ्टी फोर देखिए, कौन सा शब्द वाक्य शुद्ध है? तो मेरे हिसाब से इसका होना चाहिए ऑप्शन डी। इसके बावजूद हम लोगों से हिंदी लिखने में बहुत भूलें हो जाती हैं, ठीक है, बावजूद भी थोड़ा सा अजीब है यहाँ पर, तो इसको आप लोग बताइए आप लोगों ने क्या लगाया। आगे देखिए, 55, अशुद्ध वाक्य का चयन कीजिए। तो अशुद्ध वाक्य क्या होगा इसमें? देखो वर्तमान और मौजूदा, वर्तमान मौजूदा एक ही बात हो गई तो दोनों शब्द क्यों आएंगे, या तो वर्तमान आएगा या मौजूदा आएगा, तो ये गलत है। परंपरा से चली आ रही बात को क्या कहते हैं? अनुश्रुति, ध्यान रखना। जिसके पास कुछ भी ना हो, ये तो कई बार पेपर में आया है, अकिंचन, जिसके पास कुछ नहीं होता। स्वेद से उत्पन्न होने वाला, स्वेद मतलब पसीना, स्वेदज। अंडे से उत्पन्न होने वाला अंडज हो जाएगा। अपरिणीत शब्द का मतलब यहां पर क्या है ये पूछना चाह रहा है। तो देखो अपरिणीत का मतलब होता है जिसका परिणाम ना निकला हो, ठीक है, ध्यान रखना, जिसका परिणाम ना निकला हो उसे कहते हैं अपरिणीत। वाक्यांश के लिए एक शब्द है यहां पर दुर्निर्वार, इसका क्या मतलब है ये पूछ रहा है। तो इसका मतलब होता है जिसको दूर करना कठिन हो। तो ये थे हमारे 60 क्वेश्चन जो कि आरओ के एग्ज़ाम में पूछे गए थे आपसे हिंदी सेक्शन में। उम्मीद करता हूँ आपका आरओ का पेपर अच्छा गया होगा। हिंदी बिल्कुल सरल थी, हाँ जीएस का लेवल थोड़ा ठीक ठाक था, लेकिन हिंदी काफ़ी सरल थी। अगर आप लोगों ने हिंदी को ढंग से पढ़ा होता या आपने अगर पढ़ा है तो इसमें से बड़े आसानी से आप 60 में से कम से कम जो है 50 से 55 प्रश्न बड़े आसानी से सही कर सकते हैं। तो ये था हमारा एनालिसिस। इसी प्रकार के अन्य वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए स्टे होम स्टे सेफ। जय हिंद, जय भारत।